हलो स्टूरेंट में शाहिन लूथरा आज हम करेंगे इस वीडियो में क्लास 10 हिस्टरी का हमारा लास चेप्टर उसकी कोशना अनसर्स करेंगे आज हम इस वीडियो में जिसमें सबसे पहले हमें दे रखा है मैच सा फॉलाइंग मैच सा फॉलाइंग में हमें यहां पे जो है म रवेन्यू फार्मर है और निसल जो है वो है इसके अंदर अब बैन्ड ओफ सिक अबैन्ड ओफ सिक वारियर ठीक है चोथ क्या है इसमें चोथ है टेक्स टेक्स डिवाइड बाइदा मराथा कुन्बीज जो है वो है मराथा पीजन्स वारियर और उमारा जो है इसके अंदर आ हाई नॉबल ठीक है यह हमारे मैचिंग हो गए अब जो है हम इसमें फिलिंदा ब्लैंक सिक और इंचे फाउट आप प्रोटेक्टिट वार इन दा डेकन और इंचे ने जो प्रोटेक्टिट वार थी वो कहां करी थी डेकन में जो लडाई लड़ी थी प्योर सेकिंड है उमारा और जागीरदास पावरफुल सेशन अव्दा मुगल अद्मिनिस्टेशन जह उणने मुगल प्रशाशन मुगल प्रशाशन उमारा और जागीदार ने मुगल प्रिशाशन का शक्तिशाली वर्गों का गठन किया थर्ड सी है आसफ जा फाउंडेट था हैद्राबर स्टेट है वो कब थी उन्होंने स्थापना करी थी उसकी 1714 में अब इसके टूफ देखते हैं फर्स्ट है नादिर्शा इन्वेटिट बंगाल अब नादिर्शा ने बंगाल पर हमला वो किया था तो यह फॉल्स है जो सवायराजा थे वो सवायराजा थे वो इंडौर के क्या शाशक थे रूलर थे तो यह भी फॉल्स है गुरोगोबिन सिंह था तेन्थ गुरू अब यह थी शिन्ट इस्ट है उसके बाद है पुना became the capital of Marathas in the 18th century अब जो पूना जो धाया ठार्विश रदाब्दी में Marathाओं की राजधानी बना तो ये true है question number 4 देखते हैं what were the offices held by the सादाद खान अब इसमें तो सादाद ना इस तरीके से लिखा हो तो यही वाली spelling हम यहां लिखेंगे यहां पर डबल यह आएगा ठीक है यहां पर एक और सादत ऐसे लिखेंगे आप ठीक है ऐसे कॉमा फिर एडी एटी जो यह लिखेंगे सादुत खान के spelling यह वली आप लिखेंगे लेना तो यहां पर हमारा question है what were the office held by the सादत सादत खान अब जो सादत खान है सादत खान के पास कौन कौन से जो office है वो हमें बताना सूबेदारी का फोजदारी का और दिवानी यह तीन जो थे उनके पास office थे and he was the responsible for managing political, military and financial affairs और वो किस चिस के जिम्मेदार थे वो इस चिस के भी responsible थे किस के साथ वो क्या-क्या manage करेंगे political, military और financial affairs है वो भी यह सब देखेंगे ठीक है सादत खान question number five देखते हैं why did the नवाब of अवद and बंगाल try to do away with the जागीदारी सिस्टर अब जो अवद और बंगाल के नवाब ने जो है जागीदारी सिस्टम को दूर करने की कोशिश क्यों करी आप जो उनको इन हैरेटेट अब जो उनको इन हैरेटेट मतलब जो उनको ये जो हमें जो चीज पीछे से जो हमारी उसमें मिलती है ना विरासत से जो मिलती है तो उन्हें ये जो प्रणाली थी उनको ये संदेह था देवर स्पीशियस उन्हें इस प्रणाली पर संदेह था कि उन्हें ये विरासत में मिली थी अब उन्होंने क्या करा कि जो टेक्स कलेक्षिन का जो तरीका था उनका वो अलग थे उन्होंने इसकी जगा क्या करा उन्होंने जो है किसानों को ही टेक्स इकठा करने के लिए हायर कर लिया ये यूज़ प्रैक्टिस ऑफदार इजारीदार एब उन्होंने जो है क्या करा वह जागीरदारी की स्थान पर उन्होंने इजारीदार का जो है वह प्रयोग करते थे यूज़ करते थे, क्या है? और वो जिसे को इन से लोन लेता था तो उसके बदले में security के लिए क्या रखते थे लैंड रखते थे ठीक है देन यूदा लूप पॉल से उनकी खामिया थी उनको जानते थे उनकी सिस्टेम के लिए उनको जानते थे और वो जो यह भी जान उसके साथ कि वह कैसे जो जागीदार यतने पावर्फुल बने कैसे इतने शक्तिशाली हो गएं यह सब की उनने क्या करा चेक करा इना इनने टाइम मतला अगर उनकी जाश ना की जाए तो जो जागीदार होते हैं कैसे जो हैं इतने शक्तिशाली हो जाते तो उनके जो लूप वो से जानते थे इसलिए वो क्या चाहते थे इसलिए जो है वो अवेदा जागीदारी सिस्टम को जो है वो दूर करना चाहते थे ठ के बारें बताना है जो 18th century 18th century में जो सिख थे किस प्रकार से जो है उन्हें उनका जो और्गनाइस किया how were the sick organized in 18th century किस तरीके जो सिख थे 18th century में किस प्रकार से संगठित थे ठीक है तो इसको हम पढ़ते हैं तो सत्रवी शताबदी में ही सिखों ने क्या करा था एक जो पॉलिटिकल कमिनेटी थी जो राजनितिक समुधाय के रूप में इसको संगठित किया था इससे क्या हुआ पंजाब का जो छेत्रिय राज्य निर्मान जो है वो हुआ अब गुरु गोबिन सिंग जी ने फाउट मैनी बैटल अगेंस दा राजपुत एस वलें दा मुगल रूल कुरु गोबिन सिंग जी ने बहुत साई लड़ाईयों जो है राजपुतों और मुगलों के खिलाफ लड़ी बोद बिफॉर और आफ्र दा इंस्टिशन ऑफ खालसा इन 1699 अब 1699 में खालसा की मतलब की जो उन्हों जो लड़ाईयां लड़ी थी और किसके साथ राजपु लड़ी और बाद में क्या किया और 1699 में खालसा की स्थापना की आफ्र देथ गुर्गोबिन सिंग 1708 में जब गुर्गोबिन सिंग की देथ हो गई तो खालसा ने क्या किया रिवॉर्ड अगेंस दा मुगल अथॉर्टी अंडर दा लीडर्शिप बंदा बहादूर अंड उसको बंदा बहादूर को लीडर बनाया गया और मुगलों के खिलाद से कि गुर्गोबिन सिंग जी पहले लड़ाई लड़ रहे थे उसी तरीके से उन्होंने भी उसको आगे किया ठीक है और वहाँ पर एक जो है यह सरवजन रूल होता है सार्व भूम शाषक जो है वह कर दिया फिर बंदा बहादूर बंदा बहादूर को 1715 में उनको मार डाला इन 18th century फिर ठार विश्यतादी में किया वह जो सिखों ने जो है फिर अपना ही एक सिख ऑर्गनाईजर देंसल्व इंटु दे नंबर ऑफ बैंड को जत्था उन्होंने अपना ही एक संभूता है बनाया जिसका नाम जत्ता था जिसको बाद में रचस बोला गया रव्यव ने औरगनाईज एने बर धने अपना हे जत्ता था ये लोग क्या हो गए थे यहुद 54th मिल गई थी किसमें मुगलो को निकालने के लिए जो पंजाब में से मुगलों बहार निकांने में वहां सफलता मिल गई थी ठीक है । अभ हम पढ़ते हैं, वाइट दर मराथास,वारू टू,एक्सिंड ओंड डैकल,अब जो मराथा थे, कियो आगे क्यों भरना चाहते थे मराठा थे थे वह समराजी को चीन ले ना चाहते थे इसलिए वह डेकन की रजो है वह आगे बढ़ना चाहते थे अब मराठा अधिपती के रूप में उनको रेकोगनाइस किया गया जो चोथरे उन्हें के तरफ बढ़ना चाहते थे कुछ नमबर एड देखते हैं, what were the policies adopted by the Asaf Jha to strengthen his position, अब Asaf Jha जो था वनुने अपनी strength को मजबूत करने के लिए कौन-कौन सी जो policies थी उसको अपनाया, after being the actual ruler for the Deccan, Asaf Jha begin to adopt some policies, अब उनुने कुछ policies जो है उनुने अपनाया को ज़्यादा शक्तिशाली करने के लिए, तो first है इसमें, he brought skilled soldier, उनुने जो हैं बहुती कुशल सानिक और administration, जो बहुती skilled soldier और administration जो हैं, उनुने क्या करें, मंगवाए या उनुने बुलाए, he brought from North India, ठीक है कहां से, North India से, who welcomed new opportunities in the South, जिनको जिन्होंने नए अफसरों का, उन्होंने स्वागत किया, कहां से थे, who welcomed the new opportunities in the South, ठीक है, he appointed, मंसबदार and grant जागीर, अब उन्होंने क्या करा, मंसबदार और grant जागीर, जो थे, वो भी appoint किये, ठीक है, उन्होंने नुक्त किये, he ruled independently without Mughal interference, the Mughal emperor merely confirmed the decision already taken by आसफ जा, उन्होंने मुगल हस्ताशेप के बिना ही, स्वतंत्र रूप से शाशन किया, मुगल बाश्या ने, जो सिरफ आसफ शा द्वारा ही, अपने जो decision थे, उनकी पुष्टी किरों ने confirm किया, किस के द्वारा, सिरफ आसफ शा के द्वारा ही, बस यहाँ तकी main question है, लेकिन एक question हम यह देख लेते हैं, यह इतना important की खास question नहीं है, लेकिन फिर भी इसमें हम देख लेते हैं, अब इसमें पूछाएगा है कि आपको क्या लगता है, कि जो आज की जो वेपारी, आज की जो bankers है, पहले क्या होते थे, उसके हिसाम से अगर देखा जाएं, तो जो उस पर क्या प्रभाव है, वो हमें बता रहा है, कि किस चीस से ज़्यादा प्रभावित होते हैं, अगर हम 18th century की देखे, अगरे, merchants were more influence than the bank, 18th century में, bank से ज़्यादा जो merchants होते थे, जो loan वोन देते थे, पैसे देते थे, लोग उन से ज़्यादा प्रभावित होते थे, वो क्या करते थे, ज़्यादा जो है, loan opportunities देते थे, more loan opportunities, the high interest, और बहुत ज़्यादा interest भी लेते थे, but now, अब क्या है, with the spread of education people, अब educated लोग है, क्या prefer करते है, bank prefer करते है, which provide loan and other financial assistance of cheaper rate, और जो bank है, वो कम rate of interest पर पैसे देता है, लेकिन 18th century में क्या था, merchants को ज़्यादा प्रभावी थे, influence थे, लेकिन अब किस से है, bank से है, bankers also provide subsidy to the interest rate, they have different scoops of loan for different purposes, so they are more influenced to rate than the merchant, अब देखो, अलग अलग है, home loan अलग है, personal loan अलग है, तो different scoops हो चुकी है, loans की, इसलिए आज की time पर जो है, merchant से ज़्यादा, जो है, वो bank से लोग लोगने पसंद करते है, हमारे main question जो थे, question number 8 तकी थे, तो यह हमारा chapter और पूरी book complete हो जाती है, hopefully आपको हमारी सभी वीडियो जो helpful लगी हो, वीडियो helpful लगे तो please like, share, subscribe करे, thank you,